हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए भाई pH के Numericals हम सोल्व कर रहे थे। लास्ट टाइम हमने जो हमारे पास वीक एसिड और वीक बेस हैं उनकी pH डिटरमाइन करी थी। चलिए आज इस वीडियो लेक्चर में हम pH निकालने वाले हैं MIXTURES की, और वो भी किस तरह के MIXTURES, दो एसिड को मिक्स करेंगे हम और दो बेस को मिक्स करेंगे। दो बेस को मिक्स करने के बाद, दो एसिड के सोल्यूशन को मिक्स करने के बाद रिजल्टेंट जो मिक्सचर होगा हमारे पास मिक्सचर, उसकी pH किस तरह से कैलकुलेट करने वाले हैं ये आज इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं हूं tarsem jatain और बने रहिए मेरे साथ। स्टार्ट करते हैं एक छोटे से न्यूमेरिकल से। शुरू में भाई हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को लेंथी मेथड से करेंगे और फिर बाद में उसके लिए डायरेक्ट आपको शॉर्ट ट्रिक बता दी जाएगी कि इस तरह से आप pH निकाल सकते हो। Let's see, मान लीजिए आपको दिया गया है 30 M L zero point one molar HCl is mixed with is mixed with 50 ml 0.01 molar HNO3 solution. Find the pH of resultant solution. आपको रिजल्टेंट सॉल्यूशन की क्या फाइंड आउट करनी है, pH फाइंड आउट करनी है। तो मैं फिर बता दूं भाई आपको pH निकालने के लिए हमें क्या चाहिए होती है, H प्लस आयन की कंसंट्रेशन चाहिए होती है। We need to calculate the H plus ion concentration for pH. अब देखो <clears throat> इस न्यूमेरिकल में दो पार्ट हैं, एक तो है 30 M L zero point one molar HCl mix किया गया है, एक 50 M L zero point one molar HNO3 mix किया गया। दोनों ही स्ट्रॉन्ग एसिड हैं। अब सुनिए, यहां से भी H प्लस आएंगे, यहां से भी H प्लस आएंगे हमें, तो हमें क्या करना है, टोटल H प्लस के मोल निकालने हैं। टोटल H प्लस के मोल्स निकालेंगे, डिवाइड बाय निकालेंगे टोटल वॉल्यूम कितनी है, तो वो आ जाएगी हमारे पास H प्लस आयन की कंसंट्रेशन। तो यहां से कितने H प्लस के मोल आएंगे और यहां से कितने H प्लस के मोल आएंगे, तो टोटल H प्लस के मोल हो जाएंगे डिवाइड बाय टोटल वॉल्यूम। जैसे 30 एम एल यहां से आ रहा है, 50 एम एल यहां से, तो यहां पर आ जाएगी टोटल वॉल्यूम और वो आ जाएगी H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन। ठीक है, तो चलिए देखते हैं भाई यहां से कैसे निकलेगा। यहां पर दिया गया आपको 0.1 मोलर सोल्यूशन। इसका क्या मतलब है, देखो इसका मतलब है बच्चे हजार एम एल सोल्यूशन में, हजार एम एल सोल्यूशन में 0.1 मोल है किसके, HCl के। अब आप ध्यान से बताइए, HCl एक स्ट्रॉन्ग एसिड है ना, जितने HCl के मोल होंगे उतने H प्लस के मोल होंगे। देखो एक इसके आगे लिखा हुआ है, एक इसके आगे, जितने H प्लस HCl के मोल होंगे उतने ही H प्लस के मोल होंगे या नहीं होंगे? सर बिल्कुल होंगे। तो यहां पर मैं ये लिख सकता हूं हजार एम एल सोल्यूशन में 0.1 मोल H प्लस के हैं।
लिख सकता हूं, क्लियर। यदि मेरे पास एक एम एल सोल्यूशन हो तो कितने मोल होंगे, 0.1 डिवाइड बाय कितना आ जाएगा, 1000। और मैं यहां से कितना एम एल सोल्यूशन निकाल रहा हूं, 30 एम एल। तो यदि मेरे पास 30 एम एल सोल्यूशन है तो कितने H प्लस के मोल आएंगे, 0.1 डिवाइड बाय 1000 इंटू में आ जाएगा बच्चे 30। तो ये आ गए हैं H प्लस के मोल आए हैं, कंसंट्रेशन नहीं बच्चे। H प्लस के मोल कितने, 0.1 डिवाइड बाय 1000 और इंटू में 30। ये तो आए हैं इस पार्ट में से, इस पार्ट में से H प्लस के मोल। अब राइट साइड वाले पार्ट में से निकालते हैं H प्लस के मोल। देखें तो कितनी मोलैरिटी देर की अब 0.01, तो इसका मतलब क्या है, 1000 एम एल में सॉल्यूशन में H प्लस के, HNO3 भी तो एक H प्लस देगा, एक H प्लस है, तो H प्लस के कितने मोल आ जाएंगे, 0.01। एक एम एल में कितने आएंगे बच्चे, डिवाइड बाय 1000। और कितने एम एल सोल्यूशन ले रहे हो आप यहां से, 50 एम एल, तो इंटू में हो जाएगा 50 एम एल। तो राइट साइड में से H प्लस के मोल कितने आएंगे बच्चे, मोल आएंगे 0.01 डिवाइड बाय 1000 इंटू में आएंगे 50। क्लियर। पहला काम दोनों साइड में से H प्लस के मोल निकाल लिए। अब डायरेक्ट क्या करेंगे, हम इसको और इसको मिक्स करेंगे तो टोटल मोल कितने हो जाएंगे बच्चे, टोटल H प्लस के मोल, टोटल H प्लस के मोल कितने हो जाएंगे, इसमें ये जोड़ना पड़ेगा या नहीं जोड़ना पड़ेगा, बिल्कुल सर। तो 0.1 डिवाइड बाय 1000 इंटू में 30, ये तो आया है यहां से, प्लस 0.01 डिवाइड बाय 1000 इंटू में 50, ये आ गया H प्लस के मोल। तो यहां से 1 बाई थाउजेंड कॉमन आ रहा है, नहीं आ रहा, तो 1 बाई थाउजेंड यहां से, 1 बाई थाउजेंड यहां से कॉमन आ गया, तो इसको ले जाता हूं मैं बच्चे बाहर, 1 बाई थाउजेंड। ये क्या आया है, H प्लस के मोल्स आए हैं। क्या आए हैं बच्चे, H प्लस के मोल्स, ठीक है। <clears throat> लेकिन हमें क्या चाहिए, <coughs> H प्लस की कंसंट्रेशन चाहिए ना, मोलैरिटी। तो मोलैरिटी क्या होती है, total mole divide by total volume. तो टोटल मोल कितने आ गए, 0.1 इंटू में 30 प्लस 0.01 इंटू में 50 और इंटू में 1 बाई थाउजेंड, ये तो आ गए total mole divide by total volume. Total volume कितनी है, 50 एम एल, तो ये 30 एम एल, ये तो कितने एम एल बन रहा है, 80 एम एल। तो इस 1000 को मैं यहां से हटा के नीचे ले आऊं, नीचे ले आया, 80 एम एल आ गई टोटल वॉल्यूम। बट वॉल्यूम किस में होनी चाहिए, लीटर में। मोलैरिटी निकालने के लिए वॉल्यूम किस में होनी चाहिए, लीटर में। तो इसके लीटर बनाने के लिए इंटू में क्या करना पड़ेगा मेरे को, 1000। तो 1000 से 1000 क्या हो गया बच्चे, कट गया। <clears throat> तो फाइनली H प्लस की कंसंट्रेशन कितनी आ गई हमारे पास, देखो 0.1 इंटू में 30 प्लस 0.01 इंटू में 50 डिवाइड बाय आ गया है 80, तो यह आ गई है H प्लस आयन की कंसंट्रेशन। और आगे सोल्व करेंगे तो देखिए इसमें से 10 ओपन करोगे तो डेसिमल से डेसिमल कट जाएगी, तो कितने आ जाएगी 3, प्लस में इसका 100 ओपन करोगे तो 1/2 तो कितना आ जाएगा 0.5 <clears throat> डिवाइड बाय आ जाएगा बच्चे 80, तो ये हो जाएगा आपके पास 3.5 डिवाइड बाय 80। इसकी भी डेसिमल लगा दोगे तो कितना हो जाएगा 0.3 बाई फाइव डिवाइड बाई आठ, तो आठ जीरो जीरो आठ जीरो जीरो आठ चौका बत्तीस, तो तीन आठ तिया चौबीस, तो जीरो पॉइंट जीरो फोर थ्री आ गई H प्लस आयन की कंसंट्रेशन। किसकी कंसंट्रेशन आ गई बच्चे, ये H प्लस आयन की कंसंट्रेशन। अब निकाल लो pH, pH, pH क्या आ जाएगी, minus log of concentration of H plus ion कितनी आई है 0.043 आई है, तो यहां से आप क्या निकाल देंगे, pH निकाल लेंगे बच्चे, क्या निकाल लेंगे pH। सर इतना तामझाम करना पड़ेगा क्या, इतना लंबा जुगाड़ करना पड़ेगा क्या? तो चलिए भाई इसका फॉर्मूला बनाते हैं, शॉर्ट का, शॉर्ट का फॉर्मूला देखो। फाइनली आपको H plus, H plus ion की कंसंट्रेशन चाहिए ना pH निकालने के लिए, तो देखो 0.1 क्या था बच्चे, ये वाली मोलैरिटी थी, तो ये आ गई M one, M one. Thirty क्या था बच्चे, इस मोलैरिटी की वॉल्यूम, तो V one plus zero point zero one क्या था बच्चे, इसकी मोलैरिटी, तो कितनी आ गई एम टू। पचास क्या था बच्चे, इसकी वॉल्यूम, तो कितनी आ गई है वी टू, डिवाइड बाई अस्सी क्या है बच्चे, V one plus V two. देखो तीस प्लस पचास, तो इस तरह से आप H प्लस आयन की कंसंट्रेशन डायरेक्ट निकाल सकते हो आगे फॉर्मूला यूज करके, ठीक है। तो मैं इस फॉर्मूले को लिख दे रहा हूं यहां पर, H प्लस आयन की कंसंट्रेशन निकालने का डायरेक्ट फॉर्मूला आ गया है M one V one plus M two V two divide by V one plus में वी टू। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई। तो चलिए स्टूडेंट्स ये Numericals और सोल्व करते हैं। क्या है, 80 एम एल है 0.01 मोलर एच सी एल और 20 एम एल है 0.1 मोलर एच एन ओ थ्री, इसकी pH निकालनी है। तो pH निकालने से पहले हमें H प्लस आयन की कंसंट्रेशन निकालनी पड़ेगी, H प्लस आयन की कंसंट्रेशन। तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाते हैं ये वाला, M one V one, M one कितना बच्चे 0.01, वी वन कितना है बच्चे 80 plus M two V two, M two कितना बच्चे 0.1 इंटू वी टू कितना है 20 divide by V one plus V two, अस्सी एम एल यहाँ पर बीस एम एल यहाँ पर, तो कितना आ गया बच्चे 100 एम एल। क्लियर? तो डेसिमल से डेसिमल कट जाएगी यहाँ पर, तो आ जाएगा ये 0.8। क्लियर?
हाँ जी 0.8, डेसिमल से डेसिमल कट जाएगी तो ये आ जाएगा बच्चे दो, डिवाइड बाई कितना आ जाएगा हंड्रेड, तो ये हो जाएगा दो पॉइंट आठ इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो ये आ गई बच्चे H प्लस आयन की कंसंट्रेशन। और फाइनली आपको क्या निकालना है यहाँ से, pH। क्या निकालना है, pH। pH की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे, लॉग में जाकर वैल्यू आएगी। भाई हम लॉग टेबल हम बना चुके हैं कि लॉग टेबल से लॉग की वैल्यूज कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। ये आप लॉग वैल्यूज टाइप करें jatainclasses के साथ तो आप वो उस वीडियो पे चले जाएंगे जहां पर लॉग वैल्यूज कैलकुलेट करना सिखा रखी है। फाइनली इस फॉर्मूले में पुट करेंगे and we will find the pH। चलिए ये तो थे दो एसिड मिक्स करने के बाद। यदि हम दो बेस मिक्स करते हैं तो किस तरह से pH निकलेगी। तो चलिए स्टूडेंट्स ये Numericals सोल्व करते हैं। 0.1 molar NaOH is mixed with 0.01 molar KOH, find pH। देखो pH तो हम बेस में तो नहीं फाइंड आउट कर सकते, पहले क्या फाइंड आउट करनी पड़ेगी हमें, pOH फाइंड आउट करनी पड़ेगी ना। तो इसका मतलब चाहिए हमें OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन। तो भाई सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा, कोई दिक्कत नहीं, बस H प्लस की जगह बच्चे आ जाएगा अब की बार OH माइनस, बस सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा। M one V one, M one क्या है 0.1 इंटू में वी वन क्या है, अरे वी वन तो मैंने लिखा नहीं, चलो ये 20 एम एल है और ये ले लेते हैं हम 30 एम एल, ठीक है। एम वन आ गया 0.1, वी वन कितना आएगा बच्चे 20 M L plus M two कितना है 0.01, वी टू कितना आ जाएगा बच्चे 30 एम एल और डिवाइड बाय हो जाएगी टोटल वॉल्यूम क्या आ जाएगी 50। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। डेसिमल से डेसिमल कट जाएगा तो 2 आ जाएगा, डेसिमल से डेसिमल कट जाएगा तो बच्चे 0.3 आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा 0.3 डिवाइड बाय आ जाएगा 50, तो ये बन गया 2.3 डिवाइड बाय 50, ठीक है। अब इस डेसिमल को भी ओपन कर दूं तो 500 हो गया, तो 23 को 505 से भाग दोगे तो कितना जाएगा, पांच चौके बीस, पांच इक्का तीस इंटू टेन की पावर माइनस टू। ये आ गई बच्चे हमारे पास OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन आ गई है। तो हम pOH निकाल लें पहले, pOH, चलिए निकालते हैं pOH, minus log of 4.6 into ten की पावर माइनस टू, ठीक है, minus as it is log of 4.6 plus log of 10 की पावर माइनस टू आ जाएगा। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है सर। लॉग 4.6 की वैल्यू भैया एक सेकंड रुकेंगे आप, मेरे पास एक बुक है इसमें मैं लॉग 4.6 की वैल्यू देख लेता हूं भैया, एक बार रुकिए। 46 की वैल्यू देखनी है हमें भाई किस पे, जीरो पे, 46 की वैल्यू जीरो पे, तो छियासठ अट्ठाईस, छियासठ अट्ठाईस, यहाँ लग जाएगी डेसिमल, एक है तो जीरो, तो जीरो पॉइंट छियासठ अट्ठाईस आएगी बच्चे इसकी वैल्यू, ठीक है। अब इसकी वैल्यू माइनस टू आगे आएगा तो माइनस टू, लॉग टेल की वैल्यू वन होती तो आ गया यहाँ पर माइनस, ठीक है। तो देखिए क्या आएगा, अभी आगे देखते हैं थोड़ा सा।
तो यहां से आ जाएगा भाई माइनस ऑफ, अंदर आ जाएगा माइनस वन पॉइंट फोर के आसपास, even minus one point three six आएगा, माइनस वन पॉइंट थ्री सिक्स, तो माइनस माइनस प्लस, तो पी ओ एच कितनी आ गई बच्चे इसकी, वन पॉइंट थ्री सिक्स आ गई है पी ओ एच। लेकिन हमें क्या फाइंड आउट करनी है, pH फाइंड आउट करनी है ना, तो pH के लिए 14 माइनस क्या हो जाएगा P O H, that is 1.36, तो 0 10 में से 6 गया तो कितना हो जाएगा 4, 9 में से 3 गया तो 6, तो 13 में से 1 गया तो बारह पॉइंट चौंसठ pH आ जाएगी बच्चे इसकी, कितनी आ जाएगी बारह पॉइंट चौंसठ। तो कहने का मतलब ये है चाहे दो एसिड दे रखें चाहे दो बेस दे रखें, आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। बस H प्लस आयन की जगह क्या आ जाएगा यहां पर, दूसरी बार में आ जाएगा OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। अब देखिए बच्चे, जितने भी हमने अभी तक न्यूमेरिकल किए हैं उनमें जो एसिड हमने लिए हैं वो एक H प्लस देते थे, एक H प्लस, सिर्फ एक H प्लस, और बेस जो दे रहे हैं वो सिर्फ एक OH माइनस देते हैं। यदि मैं ऐसा एसिड या ऐसा बेस ले लेता हूं जहां पे वो एसिड दो H प्लस देता हो, तीन H प्लस देता हो, या बेस दो H प्लस दो OH माइनस देता हो, तो क्या उनके लिए भी सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा या कोई और तरीका अप्लाई होने वाला है? चलिए देख लेते हैं एक छोटे से न्यूमेरिकल से, डिटेल में जाएंगे फिर उसके भी डायरेक्ट फॉर्मूले पे हम पहुंचने वाले हैं। लेट्स सी। तो चलिए स्टूडेंट्स ये छोटा सा न्यूमेरिकल और सोल्व करते हैं। देखिए यहां पर 0.01 molar H two S O four solution है, 30 एम एल ले रखा है, एच थ्री पी ओ फोर का सोल्यूशन है 0.1 मोलर और ये 20 एम एल ले रखा है। यहां पर मैं दोनों को स्ट्रॉन्ग एसिड कंसीडर कर रहा हूं यहां पर, मतलब एच थ्री पी ओ फोर को भी मैं क्या कंसीडर करके आंसर निकालेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड कंसीडर करके। तो चलो भाई देखते हैं। तो एक बार दोनों के लिए सेपरेट चलेंगे, सेपरेट, ठीक है। इसको देखो 0.01 मोलर का मतलब क्या है, इसका मतलब है हजार एम एल में 0.01 मोल किसके, एच टू एस ओ फोर के, क्योंकि एच टू एस ओ फोर की कंसंट्रेशन है ना ये, तो 0.01 मोल किसके आएंगे बच्चे, एच टू एस ओ फोर के। लेकिन आपको यदि ध्यान हो, एक एच टू एस ओ फोर यदि ब्रेक होता है तो दो एच प्लस देता है बच्चे, ये कितने एच प्लस देता है बच्चे, दो एच प्लस देता है। तो आप खुद से सोचो, एक मोल एच टू एस ओ फोर दो एच प्लस देता है, दो मोल एच टू एस ओ फोर चार एच प्लस देगा, तो इतने मोल एच टू एस ओ फोर कितने एच प्लस देगा, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो ना, जो इसका एन फैक्टर, देखो एन फैक्टर है जो इसका दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहां पर आ गए, यहां पर अब मैं कर देता हूं दो से मल्टीप्लाई। अब ये किसके मोल आ गए बच्चे, एच प्लस के मोल आ गए हैं। किसके मोल आ गए हैं, एच प्लस के, ध्यान रखना इस बात को। एक एम एल सोल्यूशन लेता हूं तो 0.01 इंटू में 2 डिवाइड बाय कितना आ जाएगा बच्चे, 1000। कितने एम एल सोल्यूशन लेना हमें, ये 30 एम एल, तो इंटू में आ गया बच्चे मेरे पास 30। तो यहां से तो आ गए एच प्लस के मोल कितने, इतने 0.01 इंटू टू, ठीक है, और इंटू में 30 डिवाइड बाई कितना आ गया बच्चे, 1000। क्लियर। अब इस साइड से निकालो, कैसे निकालोगे देखो, हजार एम एल में, हजार एम एल में कितने मोल है एच थ्री पी ओ फोर के, zero point one, zero point one. अब एच थ्री पी ओ फोर के 0.1 मोल है तो एच थ्री पी ओ फोर टूटेगा तो कितनी एच प्लस देगा आपको, 3। तो H प्लस के कितने मोल हो जाएंगे बोलिए, इसे 3 गुना हो जाएंगे, नहीं हो जाएंगे? बिल्कुल सर, 3 गुना H प्लस के मोल, ठीक है, हाँ जी सर। यदि एक एम एल सोल्यूशन हो तो 0.1 इंटू में 3 डिवाइड बाई कितना आ जाएगा बच्चे, 1000। कितने एम एल सोल्यूशन ले रखा है हमने 20, तो इंटू में आ जाएगा 20। तो इसका मतलब H प्लस के मोल इस साइड में कितने आ गए हैं, 0.1 इंटू में 3 डिवाइड बाई 1000 इंटू में क्या आ जाएगा बच्चे, 20। क्या आ जाएगा इंटू में 20। अब इन दोनों सॉल्यूशंस को हम मिक्स करेंगे बच्चे, क्या करेंगे, मिक्स। तो देखिए, तो टोटल H प्लस के मोल कितने आ जाएंगे, टोटल मोल 0.01 into two into thirty plus 0.1 into three into twenty. ये बच्चे वन बाई थाउजेंड कॉमन हो जाएगा, यहां से भी वन बाई थाउजेंड, यहां से भी वन बाई थाउजेंड, तो इसको मैं लिख रहा हूं इंटू में वन बाई थाउजेंड कॉमन आने के बाद। अब ये तो टोटल H प्लस के मोल है, लेकिन मेरे को तो H प्लस की कंसंट्रेशन चाहिए ना, क्या चाहिए, H प्लस की कंसंट्रेशन। तो वो क्या होगा, डिवाइड बाई टोटल वॉल्यूम भी करनी पड़ेगी। टोटल वॉल्यूम कितनी, 20 एम एल यहां से, 30 एम एल यहां से, तो कितने एम एल हो जाएगी टोटल वॉल्यूम, 50 एम एल। और इस एम एल को लीटर में कन्वर्ट करोगे तो इंटू में कितना हो जाएगा बच्चे, 1000। तो 1000 से 1000 तो फिर भी कटेगा, बोले कटेगा नहीं कटेगा। तो क्या डायरेक्ट फॉर्मूला बन रहा है बच्चे यहां पर H प्लस आयन की कंसंट्रेशन निकालने का, चेक करते हैं। देखिए इसकी मोलैरिटी कितनी थी लेफ्ट साइड वाले की, M1, तो M1 तो यहां पर भी है। वॉल्यूम कितनी थी 30, तो वॉल्यूम तो यहां पर भी है, मतलब M1 V1 तो अब की बार भी रहेगा। इधर देखो मोलैरिटी कितनी थी M2, वॉल्यूम कितनी थी 20, तो V2, मतलब M2 V2 यहां पर भी रहेगा। डिवाइड बाय टोटल वॉल्यूम, इसका मतलब V1 प्लस V2 यहां पर भी रहेगा। तो सर फर्क क्या है, फर्क है बस इस नंबर का, देखो इस नंबर का, और यहां फर्क है इस नंबर का। ये नंबर क्या है, सोचो ये नंबर क्या है, ये नंबर है एच टू एस ओ फोर का। कहां से आया ये दो नंबर, दो, ये दो कहां से आया? देखो एच टू एस ओ फोर कितनी एच प्लस दे रहा आपको, दो एच प्लस दे रहा, दो। कितनी एच प्लस दे रहा है एच टू एस ओ फोर, दो, तो ये वो नंबर आया है। एच थ्री पी ओ फोर कितनी एच प्लस देगा आपको टोटल, तीन, तो ये वो नंबर आया है। तो इसको बोलते हैं बच्चे एन फैक्टर। क्या बोलते हैं, एन फैक्टर। कोई एसिड कितनी एच प्लस देगा वो उसका एन फैक्टर है। ये एसिड ने दो एच प्लस दी तो इसका एन फैक्टर दो आ गया, इस एच एसिड ने तीन एच प्लस दी तो इसका एन फैक्टर तीन आ गया। तो इसका मतलब यहां पर अब एन फैक्टर और आ जाएगा, एन फैक्टर आ जाएगा यहां पर एन वन, इसका एन फैक्टर।
यहाँ एन फैक्टर आ जाएगा बच्चे एन टू, इसका एन फैक्टर। तो अब फाइनली आप H प्लस निकालने का ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। इसकी जरूरत ही नहीं है ऊपर वाले की। अब सर क्यों नहीं ऊपर वाले की जरूरत? क्योंकि ऊपर वाले case में एक H प्लस देता था और एक दूसरा भी एक H प्लस देता था, तो एन वन की और एन टू की वैल्यू वन वन आ गई, तो अपने आप बन जाएगा ना वो वाला फॉर्मूला, तो ठीक। तो आप डायरेक्टली ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं किसी भी न्यूमेरिकल में। तो भाई यहां से आप निकाल लेंगे H प्लस आयन की कंसंट्रेशन, इसको सोल्व करके, और फिर फाइनली क्या निकाल लेंगे, pH निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे, pH। चलिए लास्ट न्यूमेरिकल देखते हैं आज के वीडियो लेक्चर का। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं ये फॉर्मूला। आपकी बार क्या दे दिया आपको, 30 M L zero point one molar calcium hydroxide, 20 M L zero point zero one molar N A O H का सोल्यूशन, आपको pH निकालनी है। तो पहले क्या निकालनी पड़ेगी आपको बच्चे, OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन निकालनी पड़ेगी, नहीं निकालनी पड़ेगी? बिल्कुल सर। तो जो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन का फॉर्मूला वही OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन का फॉर्मूला आ जाएगा। देखो पहला case हमारे पास ये, तो इसके हिसाब से चलिए एन वन एन फैक्टर इसका, बोलो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कितने OH नेगेटिव देगा आपको, दो, तो एन फैक्टर आ गया बच्चे दो into M one, M one molarity कितनी यहां पर zero point one into V one volume कितने बच्चे यहां पर thirty M L plus N two, अरे एन एच लिया इसकी तो एन वन एन टू एक ही होती है, एक ही आ जाएगा तो एक आ जाएगा। M two molarity zero point zero one, zero point zero one into V two volume कितनी बचे twenty M L, twenty M L divide by V one plus V two, तो बीस प्लस तीस कितना हो जाएगा बच्चे, पचास हो जाएगा। क्लियर है? यहां से डेसिमल से डेसिमल कट गई तो तीन दूनी छह आ गया है। यहां पर बच्चे एक जीरो से एक जीरो कट गई है तो जीरो पॉइंट दो आ गया है, डिवाइड बाई कितना आ गया फिफ्टी, तो ये आ गया six point two divide by fifty. तो इसके डेसिमल को ओपन करूँ तो मैं पाँच सौ हो जाएगा, तो बासठ को पाँच से भाग दें तो पाँच पे चलेगा एक, तो पाँच पे दस, दो पाँचों का बीस इंटू में टेन की पावर हो जाएगा बच्चे माइनस टू। तो मेरे को एक और डेसिमल लगानी है तो मैं इसको सोल्व कर सकता हूँ या ऐसे ही सोल्व कर लेंगे आप। तो ये किसकी कंसंट्रेशन आ गई बच्चे, ओ एच नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन आ गई है ट्वेल्व पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो आप क्या निकाल सकते हैं, पीओएच। क्या निकाल सकते हैं, पीओएच निकाल लेंगे भाई। पीओएच तो अब है लॉग में वैल्यू पुट करनी है, आप jatainclasses पे जाइए, लॉग टेबल मिल जाएगी आपको किस तरह से सोल्व करते हैं, और फाइनली क्या निकल जाएगी, pH। क्या निकल जाएगी, pH। तो ये था स्टूडेंट्स हमारे पास pH निकालने का, जब दो एसिड मिक्स कर रखे, एसिड एसिड सॉल्यूशन और दो बेस बेस सॉल्यूशन हमारे पास क्या कर रखे हैं, मिक्स कर रखे हैं। अब चलते हैं आगे न्यूमेरिकल की तरफ। यदि मैं एक एसिड और एक बेस यदि ऐसे मिक्स कर दूं तो, मतलब एसिड में बेस मिक्स कर दूं, या तो दो एसिड एसिड मिक्स करके थे या दो बेस बेस, यदि हम एक एसिड ले लें और दूसरा उसमें क्या मिला देते हैं बेस, तो किस तरह से pH फाइंड आउट करी जाएगी। चलिए प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ।
तो चलिए स्टूडेंट सोल्व करते हैं भाई इसको। हमारे पास इसको फर्स्ट कंडीशन मान लेते हैं, इसको क्या मान लेते हैं, सेकंड कंडीशन, और यहां आ जाते हैं H प्लस या फिर OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन। देखो दोनों ही लेनी पड़ेगी अब की बार आपको भाई, आप H प्लस की कंसंट्रेशन भी मान सकते हैं और OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन भी। सर ये कैसे, देखो कैसे। अब हम एसिड और बेस को मिक्स करेंगे, मान लो अंदर जाने के बाद एसिड के मोल होंगे, H प्लस के भी मोल आएंगे और OH माइनस के भी मोल आएंगे। अब जिसके ज्यादा मोल होंगे रिजल्ट में तो वही बचेगा ना। मान लो दस सौ तो आ गए H प्लस के मोल और सौ आ गए OH माइनस के मोल, तो ये तो एक दूसरे से न्यूट्रल हो गए ना, तो pH तो न्यूट्रल होगी, तो pH कितनी आ जाएगी सेवन, कितनी आ जाएगी pH सेवन। लेकिन मान लो लास्ट में जाकर सौ तो H प्लस के मोल बच गए हैं और अट्ठानवे बच गए OH नेगेटिव के मोल, तो बताइए अब फाइनल रिजल्ट में क्या आएगा? फाइनल रिजल्ट में आएगा दो H प्लस के मोल बचेंगे भाई। किसके मोल बचेंगे? H प्लस के दो मोल बचेंगे, नहीं बचेंगे, तो सोल्यूशन हो जाएगा एसिडिक। और यदि यहां पर आ गया एक सौ दो OH माइनस के मोल और लास्ट में जाकर सौ H प्लस के मोल, तो किसके मोल बचेंगे? OH माइनस के। कितने मोल बचेंगे? दो, तो सोल्यूशन हो जाएगा लास्ट में चलकर बेसिक। क्या हो जाएगा? बेसिक। तो यहां से तो डायरेक्ट नहीं पता ना हमें कि OH नेगेटिव के मोल ज्यादा है या H प्लस के मोल ज्यादा है, तो हम डायरेक्ट आते हैं इस फॉर्मूले को अप्लाई करते हुए, ठीक है। तो बताइए एन वन, इसका एन फैक्टर कितना बचे HCl का, तो वन है, कोई दिक्कत नहीं, एन वन की वैल्यू आ गई one. M one zero point one into V one कितना है बच्चे तीस एम एल, कितना है तीस M L, plus N two, ये भी एन ओ एच एक है, ओ एच नेगेटिव, तो एन टू की वैल्यू बना गई M two zero point zero one, ठीक है, इंटू वी टू कितना है बच्चे पचास M L, divide by total volume कितनी है तीस और पचास कितनी है बच्चे अस्सी। चलो आगे, डेसिमल से डेसिमल कट गया तो तीन मोल तो आ गए H प्लस के। अब बोलिए यहां से डेसिमल ओपन होगा तो सौ, पचास से दो सौ कट जाएगा तो दो, एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब जीरो पॉइंट फाइव, यहां आ गया अस्सी। अब ध्यान से समझो इस बात को, तीन मोल तो है यहां पर H प्लस के, H प्लस के, और जीरो पॉइंट फाइव मोल है OH माइनस के, तो बताओ <laughs> ये जुड़ेंगे क्या? नहीं जुड़ेंगे। H प्लस के मोल आए हैं बच्चे तीन, OH माइनस के मोल आए बच्चे जीरो पॉइंट फाइव, तो बताओ फाइनली किसके मोल बचेंगे और कितने बचेंगे? किसके मोल ज्यादा है? H प्लस के ना, कितने मोल है तीन, और OH माइनस के जीरो पॉइंट फाइव मोल उसमें से माइनस कर दो। अब यहां पर माइनस का साइन आ जाएगा, मतलब तीन में से जीरो पॉइंट फाइव घट जाएगा, तो कितना बच गया टू पॉइंट फाइव डिवाइड बाई अस्सी। लेकिन ये किसके मोल बचे हैं? अब OH माइनस नहीं आएगा, यहां पर क्या आ जाएगा H प्लस, क्योंकि तगड़ा कौन था एसिड, तो बच गया H प्लस के मोल। तो इसका मतलब फाइनल pH आ जाएगी हमारे पास कुछ इस तरह से। डेसिमल को ओपन करोगे तो सौ, पच्चीस को आठ से भाग दोगे तो आठ तिया चौबीस, एक आठ एकम आठ, तो इंटू में टेन की पावर माइनस टू। अब ये आ गई H प्लस आयन की कंसंट्रेशन, और आप इस सोल्यूशन की अब यहां से आगे चलकर क्या निकालोगे pH। समझ में आई क्या करना है क्या नहीं करना है? नहीं समझ में आया तो नेक्स्ट न्यूमेरिकल से आप कोशिश करेंगे समझने की।
तो चलिए स्टूडेंट्स निकालते हैं pH इस Numericals की। यहाँ H2SO4 है, यहाँ पर कौन है, NaOH है, ठीक है। अब यहाँ पर प्लस साइन आएगा माइनस साइन आएगा, वो लास्ट में जाकर पता चलने वाला है हमें, ठीक है। तो हमें नहीं पता H प्लस आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी या OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन, हमें तो सोल्व करते चलेंगे बस। चलिए यहाँ पर N one, H two S O four का एन वन आ जाएगा बच्चे दो इंटू एम वन, इसकी मोलैरिटी कितनी है zero point zero one into V one कितनी है बच्चे तीस एम एल है, प्लस एन टू, एन टू इसकी नॉर्म वो एन फैक्टर कितना, एन एच है ना, तो इसका तो एन फैक्टर वन आएगा ना, तो one into M two molarity कितनी है zero point one into V two कितना है बच्चे टेन एम एल डिवाइड बाई कितना आ जाएगा बच्चे V one plus V two तीस और दस कितना आ जाएगा चालीस। क्लियर। अब इस स्टेप में पता चलेगा हमें कि H प्लस के आयन मोल बचेंगे या OH माइनस के मोल बचेंगे, ठीक है। तो देखिए यहां से हंड्रेड हो गया ओपन हंड्रेड, ये जीरो से जीरो कैंसिल होगी, तो तीन दूनी छह, तीन दूनी छह बटा दस कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स मोल तो आ गए H प्लस के, प्लस डेसिमल से डेसिमल कट गई और एक मोल आ गया बच्चे OH माइनस का, OH माइनस का कितना मोल आ गया वो एक मोल, तो डिवाइड बाय आ गया चालीस। तो बताइए किसके मोल ज्यादा है? अरे सोचो, मेरी सेना में सौ आदमी है, आपकी सेना में पचास आदमी है, तो लड़ने के बाद कितने आदमी बचेंगे? पचास आदमी किसकी सेना के? मेरी आदमी, मेरी सेना के ना, क्योंकि मेरे पचास सौ आदमी में से पचास आदमी आपके पचास सेना को मार डालेंगे और मेरे पचास सैनिक बच जाएंगे, है ना। तब देखो ये तो है OH नेगेटिव, ये है H पॉजिटिव, तो कौन ज्यादा है? OH नेगेटिव। तो अब की बार इसमें से ये घटाओगे, वन में से कितना घटा दोगे zero point six divide by forty, तो आ जाएगा बच्चे zero point four divide by forty. लेकिन अब की बार कंसंट्रेशन H प्लस की नहीं, तो किसकी आ जाएगी बच्चे? OH माइनस की आ जाएगी, ठीक है। इसके डेसिमल को ओपन कर देते हैं, चार पे एक कट गया तो एक बटा सौ, एक बटा सौ मतलब दस की पावर माइनस दो, तो OH नेगेटिव कंसंट्रेशन आ गई। तो पीओएच कितना आ जाएगा बच्चे इसका दो आ जाएगा, हेंस pH कितना आ जाएगा बच्चे चौदह में से दो घटाओगे तो बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा pH इसका बारह आ जाएगा, ठीक है। और इस तरह से हम एसिड बेस वाले मिक्सचर की क्या निकाल पाएंगे, pH निकाल पाएंगे। आई होप आपको pH अच्छे से क्लियर हुआ है। तो हम pH के Numericals में कौन से कौन से पढ़ चुके हैं, simple strong acid strong base दे रखा उसकी pH हम निकाल चुके हैं भाई पीछे, ठीक है। आपके पास वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन है उसकी pH निकाल चुके हैं, हमारे पास वीक एसिड या वीक बेस है उसकी pH निकाल चुके हैं, और आज हमने निकाल ली है मिक्सचर की pH, acid base acid acid base base के मिक्सचर की pH किस तरह से डिटरमाइन करेंगे। This is the key point, ये क्या है आपके पास की पॉइंट होने वाला है। आई होप आपको अच्छे से क्लियर है pH का टॉपिक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।